सावधान आपकी सिहत बिगार सकती है मांगूर मचली दोस्तों आज मैं आप लोगों को इसके बारे में बताऊंगा लेकिन उससे पाले आपसे मेरे छोटी सी रिक्वेस्ट है मचली खाने के सवकीन लोगों जरा सावधान हो जाईए मांगो परजाती मचली सेहत के लिए खतनाक हो रही है साथ हीवा जली जन्तूओं की भी दुस्मन है यह जली जन्तूओं को भी खा जाती है परिछण में पुष्टी के बाद इस मचली के पालने पर रोक लगा दी गई है राष्ट इतने अधिकरन के कुछ दिन पाले ही यह अधेह जारी किया गया है इसके बाद परदेश में अपालन करने वाले पजीद लोगों को नोटी दी गई है मचली पालन बिभाग के अफसर काते हैं कि नोटीस के जरिये मचली पालकों वा विक्रताओं को 10 दिन का समय दिया गया है समय पूरा होने के बाद पूरे जिले में अभियान चलाया जाएगा मांगूर मचली खास तोर से मद अफरिकन आती की मचली है या मद अफरिका में थाईलैंड और फिर भारत पहुंचाई जाती है वैसे तो इस मचली को अब अकपाला या बैपार किया जाता था लेकिन इछड के बाद पता चला है कि मचली जली जियों के लिए बेहतर खतनाक है यह पूरी तरह से मांसाहारी है जिस तलाब में यह मचली होगी वहां का जल भी अन्य जियों के लिए खराब हो जाता है यही नहीं यह भी जली जियों को खा जाती है चली पालक छै परकार की मचलीयां जिसमें रोहू, भाकूर, नैन, सिलवर क्राप, ग्रास क्राप, थाई मचली इसका भी नहीं है इस मचली में सीसे जैसे एक एसा पदार्थ पाया जाता है जो मानव जीवन के लिए बेहतर खतनाक साबित हो सकता है जानकारों की माने तो इस मचली के सेवन से सरीर में भारी नुक्सान पहुंच सकता है